हलो फ्रेंड्स आप सबका आपके यूट्यूब जनरल में स्फेसर स्वागत है आज हम पढ़ने वाले हैं रीट के में स्लिबस के नुशार मूलभूत संक्रिया हैं आज सात्यों घनेत की मूलभूत संक्रिया हैं आपकी जोड है बाकी है गुणा है भाग है उसके बारे में र संक्रिया है अब हम पढ़ते हैं कि मूल बूत संक्रिया है इसको धन बोलते हैं इसको रिन बोलते हैं माइनस बोलते हैं यह गोना मल्टिप्लाई और यह आपका बाग एडिवाइड यह चार मूल बूत संक्रिया ही होती है जो अपने रेट के स्लेबस के नुसार्स कोर्स में हैं उससे के बार में हमें पढ़ना है इनके उपर रेट में पहले भी आपका प्रस्न आ चुके हैं बहुत साज बार तो इनका हर ए प्लस करते हैं कि जोड होती क्या है, हम प्लस की बात करते हैं, प्लस जोड होता क्या है, जैसे मेरे पास कोई भी एक वस्तू है, जैसे मने दो मुल्द लिखा एक संक्या है कोई भी फिर और लिखा ठीकर यह दो है फिर दो और है तो इस परकार से अपने देखते हैं कुल कितने दो है कितनी संक्या हो जाती है इसके लिए हम क्या करते हैं इंके बीच में प्लस का निसान लगाद रहना है अपने पास कुल हो जाता है फिर हम दर बसमें के से सीखेगी दो जोड़ें के दो के बाद तीन चार फिर वापस जोड़ें के पांच छे इस प्रेकार से हम यहां पर छे लिखते हैं ठीक है अब इसी प्रेकार जिसे में कोई संख्या लिखता हूं जिसे यह 19 और प्लस आपके पास यह आपके 8 ठीकें दोस्तों इसमें आपको क्या करना है अधिक बडिया सनी जोड़ आप वह आती है लेकिन से लेते इसमें एक जोड देते हैं यह तो 20 हो गया ठीक है दोस्तों 20 के बार अपने पास जा क्या बज़ गया साथ 20 में साथ जोड़े तो सिधा 27 आ गया ठीक है ठीक है उसी प्रिकार अगर में और एक और सवाल लेता हूं जिससे की यह आपके पास 90 है यह 15 है इनको हम जोड़ते हैं ठीक है दोस्तों अब यह देखे 90 जो अपने पास है क्या है 100 के पाल 100 में कितना कम है 10 कम हम जानते हैं हम क्या करता 10 यहां से ले लेते हैं प्लस दस इसमें जोड़ दिया, सो हो गया, सो को, अब इसमें यहां पर पांच बर गया, तो अपने पास सो और पांच कितना होते हैं, एक सो पांच, ठीक है दोस्तों, इससे के अलावा, अगर हम और सोई कोई संक्या लेते हैं, जैसे कि यह 88 है, यह 13 है, फिर प्लस करेंगे, यह 16 के निकर्तम, यृह हमन्ने इसको कैह सकते है, यह 90 के निकर्तम भी है, दो यहां से उठागे, इसमें रख देते हैं, तो अपने पांच यहीं तो निकर्थी के एक सो, निकर्थी में जोड़ते हैं, सो एक सो एक अब देखिए साथ तो रीट में इस प्रकार के प्रस्ट तो आने वाले नहीं है यह तो सिर्फ पर प्राइम्बिक जान करी है अब रीट में किस प्रकार के प्रस्ट आते हैं उसी के बारेम हम देखते हैं यहां इस प्रकार के हमारे रेट में सवाल आते हैं, यहां पर देखिए X, Y, Z का मान ग्याद कीजिए, यहां X मिसिंग है, यहां Y मिसिंग है, यहां Z मिसिंग है, इसका योग दे रखा है, और हमें X, Y और Z का मान ग्याद करना है, देखिए अपने पास क्या है, यहां पर अप यहां पे चीए 5 यानि हमें 15 यह एक्स का मान ग्याद करने के लिए जी जो यहां पर लिखाया यहां पर उसके आगे हम एक लगा कर देखते हैं और यह अपने पास क्या है अगर हम एक से ब्राबर दो लिते हैं तो अपने पास क्या है अब अपने पास क्या एक हो गया अब आपने पास क्या देखिए तरह यह इसी प्रकार से यह पर पर लिखेंगे अपने पास क्या है यहां पर यहां प्लस जेड यह बारा जो है अपने पास जेड याद करना है ठीक है तो यह यहां पर इक पंदरा है यह 15 हम लिए यह इए 15 माइनस यह 5 और 6 फास से 11 यह भारा यानि कि अपने पास क्या जेड गामान तीन हो गया अब देखिए आप जोड़ के देख लिए आपके पास पांच से ग्यारा आजिका एक बारा बारा थी पंदरा पंदरा का पांच अचल का एक हो गया इसी प्रकार से हम आगे चलते हैं ठीके दोस्तों अब अपने पास कुल योग कितना है 20 है बड़ाबर अपने पास क्या करेंगे यहां पे यह देखिए अपने पास यह 6 है 5 है प्लस Y है प्लस एक आशिका आया वो हो गया आपने पास कितना आगया वो आपके आशिका है यहां पर हम लिखेंगे 6 5 11 12 प्लस Y इस इस प्रकार से अपने पास तीन आ गया और Z ब्राबर आपके पास आठ आ गया इस प्रकार अपने तीन ही संक्याई जो है आपकी पूरी पूरी ग्याद कर लिए इसी प्रकार का दूसरा प्रसन अपने पास है एकस वाई जेट का मान ग्याद कीजिए और उनका योगफल ग्याद कीजिए ठीक है दोस्तों अब अपने को यहां पर देखिए च्छ है नीचे उनपर अपने पास क्या है पांच तीन आठ प्लस Y ठीक है पांच तीन आठ प्लस Y ब्राबर आपके अच्छ है इसका मलदों यहां पर क्या करना अपने हो शोला मानना इसको क्या मानना शोला ही मानेगे क्योंकि यहां पर देखिए हारी जियोशन क左र यह और तीन आठ प्लस वाई और वाई ब्राबर आपके पास सोला अमाहिना साथ ब्राबर यह आठ है ठीक है अब देखेंगे जोड़की देख लिए पांस तिन आठ और वाई का माल आठ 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 शोला होते है शोला का छे असलिका एक हो गया इसी प्रेकार इसमें भी अपने प पास 4 उप्रियों प्रेक्ष है प्लस 4 है प्लस 5 है प्लस एक हांसिलका है कितना है हांसिलका एक है तो अपने पास क्या हो गया 5 4 9 1 10 15 15 x 10 यानि एक्स ब्राबर 15 मैनस 10 ब्राबर 5 यानि आपके पास x का मान क्या गया 5 ठीक दोज़ों उस्छी प्रकार अब हम इसको देखते ह अपने पास नीचे 10 है, कितना है, 10 है, अब 10 बराबर, क्या मांते हम, 10 बराबर, आपके पास 3, 2, प्लस Z, और प्लस 1 हास्किल का आगेशा है वो, आपके पास 10 बराबर, ये 3, 2, 5, प्लस 1, 6, प्लस Z, ये इंपलाए चाहिगा, Z is equal to 10 minus 6, बराबर 4, इस प्रकार आपने पास स्ञंक्य क्या आगए, X का मान आगया आपने पास, 5, Y का मान 8, और Z का मान, आपके पास 4 आगया, अब इसने प्लस न आगे पूचा है, आगे काहा है, कि इनका योगफल कितना होगा, इसने इन X और Y, Z का योगपल कितना हो गया दिखें Y का मान 8 है X का मान 5, आपके पास 13 और 13 और Z का मान 4 13 चाथ 17 योग X प्लस Y प्लस Z इस इस गोड़ डू आपके पास 8 और 4 यह आपके पास 17 जिस option में आपके 17 होगा A में हो, B में हो उसको आपको राइट माल करना है जोड़ के बार अपना दूसी संक्रिया है आपका रेन या हम इससे कहते हैं बाती बहुत ही आसान है जिसे अपने 8 है इसमें सम को 3 गटाना है तो बच्पन दमाने क्या सिखा 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 में से 3 नर्मी काड़ी 1, 2, 3, 2, 3, 4, 5 ये हमने 5 लिख दिया ठीके दोस्तों अगर जिसे अंसलगी होती है जिसे आप में पास 14 और ये 6 है माइनस करने है अब इसमें क्या आपने पास लिखिये यहां बड़ी संक्या है नीचे छोटी है हम यहां से उधार लेते हैं चोदे हो जाते हैं और चोदे में से 6 गठा दे हैं यहां ग्याहत अंगलियों में गिन कर हम लिखते हैं कि चोदे में से जिसे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, गार, बार, आत, या, चोदा चोदा में सब क्या करते हैं 6 गठाते हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, और छे अपने पास होगे 6, दो, आठ कितना बच गे हैं यह आठ इस प्रिकार से हम लिख देते हैं लेकिन यह अपने रीट में इस प्रिकार से आएंगे हैं रीट का थोड़ा लेवल है उस लेवल के अकोर्डिंग प्रस्न आएंगे हम उनी के उपर चर्चा करते हैं प्रस्न जो है कि 31001 को 101 से गोणा किया है मैंसे क्या गड़ाए जाए कि हमें प्राप्त यह संग्या प्राप्त हो जाए ठीक है इसके लिए हम क्या करते है माना की हमने संग्या मान लेते है फटावट करना है तो आपको प्रित्य में समझाने के लिए करना हूँ माना की X संग्या कटाएंगे ठीक है अब अपने पास क्या है 3001 3001 इंटू 101 मैंस X प्राप होने चीए अपने पास ये वाली संग्या ठीक है दोस्तूँ अब हम इनको गुना कर लेते हैं इनका अपने फास तेवल गती से गुना करना अपने को तो गुना करने के लिए आप कोईशी भी विदी काम में ले सकते हैं इससे पक्सांत्र करने पर इनके चिन, इनका मान सब बदल जाता है, इधर प्लस का था, इधर माइनस का हो गया, इधर माइनस का था रोग जाके प्लस का हो जाता है, अब इस में से गटाना हमें करना क्या है, तीन, यह संग्या लिगी, जीरो, यहां उदार लिया, आपके पास दरस, दरस में से एक गया तो 9 और यहां एक उदार दे दिया लेंगे वापस 11 11 में उदार दिया 10 10 में से 3 गे तो 7 यहां उदार दिया 2 0 2 इस प्रिगार अपने पास X का मांग क्या गया 2790 अपना option कौन सा वाला सही है बी वाला option सही है इसको तेज गती से अपने को करना है ताकि प्रिक्सामेट समय की बचत होसके जो भी आपका बी option है आपको उमाज सीठ के अंदर इस भी option को ही राइट करना है मूलबूत संक्रिया आपकी गुणा और इंगल्स में इसको multiple के नाम से हम जानते हैं ठीक है दोस्तों अब इसमें यह होता है कि गुणा होता क्या है गुणा हम किस प्रकार से करत गुणा जो आपकी पास क्या है जिसे की हम लिखते हैं ना दो गुणा तीर इसका मतलब यह होता है कि आपको बार बार जोड़ते हैं उसकी को हम गुणा कहते हैं जिसे दो को दो तीन बार जोड़ दिया इसका मतलब देगी यहां पर क्या है तीन पास किस इस रूप में किस नहीं प्रकार से लिखते हैं अब प्रकार से लिखते हैं अब इस बार बार है इसको दो तीन यह आपके पास नहीं पहले में दूसरी घर्था हूं यह तीन है यहांद कि दो तीन बार आया है इसका मदद दो तीन बार आया है तो इसका मदद इसको हम घुना के द्वार लिख देते हैं दो गुना तीन इसको इस प्रिकार से पड़ेंगे दो गुना तीन यह आपके पास छे हो गया इस प्रिकार जिसे दो लेते हैं दो को हम पांच बार जोड़ते हैं अपने पांच बार जोड़ते हैं अपने पांच वही तरीका है दो बाहर ले लिया एक प्लस एक प्लस एक प्लस एक एक दो तीन चार पांच एक दो तीन चार पांच ठीक है दो यह अपने पास दो कोश्टक में पांच ठीक है यही दो पांच बाया है इसी को हम गुणा के रूप में लिख देते हैं यही बार-बार जोड़ने की क्रिया को हम गुणा के नाम से जानते हैं अब हम जीट के लेवल के कोश्चन देखते हैं एक सो चाल को पचास से गुणा को किस रूप में लिखा जा सकता है अर्याना टेट दो जाच चुबदा में आया वाह है बहुत ही सिंपल सा अप्टस्टन है अब देखिए हमें जिसे एक सो चाल गुणा पचास इसको गुणा करना अशा जबन गुना करेंगे थोड़ा दिक आपके इसन प्रिकार से बावन शौ अब इसमें देखिए अपने पास क्या है इन ओप्शन के अंदर आपका जो बावन और होता है वो सिधा कर देजिए यहां करतें के पना यह होता है तो GG है यहां पर 50 हम पॉर्ज है यह यह है PO गुणा पचास यानि यह आपके पास पांच जार लिया हो गया ठीक है दो और यह पांच जोग बीस ब्राबर पांच जार दो सो यह आपके पास चोथा उससे नहीं जुक्या हो गया एकदम से सही हो गया आपके साथ तो अगली सिंक्रिया हो अधिक वाक है जिसका चीन है और यि इसमें री और क्यक्क ऊचेwife अब जिसी होता क्या है यह आपकी कोई भी सेंग्या जिसे हम लिखते हैं दो इसका मतलब है कि हम किसी सिंग्या में से बार बार घटाते हैं वह वाजे के लिए फिर गटाया चार चार में से नाेमल खाया फिर दो है दो में से दो गटाया जीर है इस प्रिकार एक दो सरी यह फिर चार बार tree जोन ख़ servicio है इस भाग भी बाती ये का ही एक रूप है जिसमें हम इसको बाय बाय गटाते हैं जिसे सिंग्या को छोटा करते हैं गुणान के रूप में मुझे को छोटा करते हैं इस भाग के रूप में देखते हैं इस प्रिकार से ठीक है यह जो आपका भज्य होता है इसको हम भज्य करते हैं लिखते हैं, और इसका पहाडा बोलना हमें को, इतनी बाहर बोलेगे, या तो आठ आये, या आठ से, छोट आये, आठ से बादा दियाande रहर सी, इस परिकार दो का पहाडा बोलेंगे, चार बाहर ये आपके पास क्यों होगे है, आठ दो चोगे आठ माइनस करना है यह आपके पास सेज़ फल जीरो बज़ क्या है इस प्रिगार इसको रहा हम कहते हैं भाग फल ठीके दोस्त भी यह भाग फल यह आपका सेज़ फल और यह आपका भाजक यह आपका भाज्य कहलाता है इसी से अपनी सेज़ फल प्रमे बनती है क्या बनती है सेज़ फल प्रमे बनती है हिफिती है कि बाज्य बड़ बाजक गुना भाग फल प्लस सेज़ फल ठीके दोस्त बाज्य बबाजर बाजक गुना भाग फल प्लस सेज़ फल बाज्य अपना आठ है बाज़ग अपना दो है बाग फल अपना चार है सेश पल अपना कितना है जी जो यह इदर आठ है दो चोगे आठ पर आठ आगया इसका उद्वा हमने जो किया है वो भाग सही है लेकिन सात्यों यह तो क्या अलिमेंटर नौलेज है अब जीट के लेवल के सवाल हम करकर देख सवाल है कि 10,690 में किसी संक्यागा भाग देने पर भाग पल तैतर है तता सेशपल 32 है भाजक कितना है देखिए मैंने सेशपल प्रमे मत यह सीटेट में हाया हुआ है सेशपल प्रमे के इंसाम क्या लिखते हैं पाजिये प्राबर भाजक गुणा भाग भल प्लस सेशपल ठीके दोस्तों अपना भाजक क्या है 10,690 बराबर भाजक अपने को याद करना है भाजक को याद भाजक की लिखेंगे या एक्स लिखेंगे और भाग पल आपके पास तैतर दिवा प्लस आपका सेशपल है जो आपका 32 है ठीके दोस्तों अब हम क्या करते हैं इसको इदर पक्सांतन कर लेते हैं अपना भी यह हो जाएगा भाजक इंटू तैतर ब्राबर 10,690 माइनस 32 देखिए पक्सांतन करने पर आपके क्या होता है चिन बदल जाते हैं जैसे लड़का है उसकी साधी होगे इस अस्वाल जाता है दामाद होता है और अपने गाम आते ही बेटा हो जाता है ठीकर नबसी प्रकार यह इदर आएंगे प्ल प्रस्म हो जाएगा इस प्रकार हम इसको बाकी निकालते हैं इसमें से अपने पास यह आपका यह आठ यह आपके पास पांच शह दस हजाद श्रस्सो अठावन और भाजक बराबर अपने पास हो जाएगा दस जाद श्रस्सो अठावन बटा तैटर ठीकर है हम वापस भाग देखे देखते हैं अपना इसमें भाग देंगे एक बार जाएगा यह तैटर फिर माइनस करेंगे चैमें से तीर गें तीर अब यहां उदा लेंगे दरस दसमें से साथ यह तीर एक में से एक गया तो जी आपके पास चार बार देंगे चार तरी 12 आशिका 1 शाच अठाव 28 एक 29 तीर दो ना पांच में से दो गें तो तीर और यहां से उदार लिया तेरा तैरा में से लोग तो चार और इदर आपके पास दो जीडियो पिर आपके पास यह आठ आ अब इसमें भाग देता है चे व जीरो जीरो ठीके दोस्तों इस प्रिकार में पास भाजक जो है क्या है वह 146 आगया कितना है दोस्तों पाजक अपना कि एक सो च्यालीज यह जिस ऑप्शन में है उसको हमें राइट करना है अगला सवाल है वह करता है 3488 को बाया से भाग देने पर प्राप्त सेजपल और 2488 को 11 से भाग देने पर प्राप्त सेजपल का अंतर ज्याद कीजिए इनका हमें क्या करना है देखे 3488 है इसमें हमें 12 भाग देना है ठीक है उसी प्रगार आपने पास 24,78 है इसमें हमें क्या करना है 11 भाग देना है पहले हमें इसमें भाग देते हैं आपका ये 12 गम बारा 12,43,43,43 बार नी जाता है दो बारी जाएगा 12,24 फिर माइनस करेंगे 0,1 बस गया अपने पास यहां आप 8 उतार लेंगे 108 हो गया बार नमा कैं 108 ठीक दोस्तों ये 108 हो गया और फिर हम माइनस करते हैं 0,0,0 ठीक दोस्तों यहां से हम 8 उतारते हैं अब 8 यहां पर क्या है? चोटी संक्या है. यहां बड़ी संक्या है. यही छीजी मुखी से आपको ध्यान देना की है अब तक आपने सीखा, यह आपको गयात भी हो सकता है. मैं ये 10 गयर आपको मालूम नहीं है हम क्या कहते हैं तो यह बाग टूट गया उसकी याँ सुन्दे लगा देते हैं आज अकर अंतराश्ट गणित संस्तान के द्वारा यह मानिता खतम कर दी गई आज अगर यहां पर कम बचता है तो हम क्या कहते हैं इसमें जीरो बार भाग जाएगा कह जाएगा सात्यों इसमें जीरो बार भाग जाएगा वो जीरो यहां लिखेंगे और फिर हम बाकी निकालते हैं यह आपके पास आठ बच्छे का फिर आठ लिखना है आप सिदा नहीं कि भाग पूट गया उसका जीरो लिखेंगे ऐसा आजकल नहीं कहते हैं और नहीं इसे लिखते हैं जरी का अन्तरशय गनिट संस्तां की दौर्टि यहीं तरीका है उसी प्रकार इसमें भाग देते हैं यार्डोना बाइस 00CMA2 इह है फिर आकर साथ अतार लिए थिर हैत पंच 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 और फिर माइनस किया है हुआ आठ मैंसे अपने पास तीन और यह चीज़ ऑढ़ सेशकर कितना ढूं यह श्कूर कितना पर जागा आठ माइनस थी का आप नबार पांच यह पांच आपका उंसर जी सभी है को अमका सीठ तो इसको सही करना है ठीके साथियों अपना अगला सवाल है कि इस संख्या के अंदर हम 111 भाग दिया जाए तो भाग पल क्या होगा यह आपका हर्याना टेट मायावा सिलेबस लगवर सबका एक जिसा होता है प्रसने कहीं सब्सक्राइब पूचे जा सकते हैं इसलिए हम इसमें भाग देखते हैं इसमें हम भाग देते हैं 111 तीन एक बार देंगी हम 111 पिर अपने पास मायनस करेंगी एक बार जाएगा ना एक बार जीरो फिर एक उतारेंगे एक में प्रिष्ट ही चीजी तोट दूटिए रहा है यहां पर एक 211 भार जाएक इसका टिए ठीट हम लेगे उतारना है थीस तो यहां थार गिस्ना पदया हृँ फिर हम एक उतारेंगे ठीक है दोस्तों फिर अब 111 111 प्रापर हो गया इसमें एक बार भाग जाएगा और यहां 111 आपके पार 0000 पिंजिरो होगे अब यही पर यहां अगला एक उतारना यह वाला यह उतारेंगे अगे तो इस एक में 111 बाग देंगे तो वहापस 0 बार जा पिर यह उतारेंगे 11 11 में फिर आपका 0 बार भाग जाए क्योंकि चोटी है यहां पर आपको क्या करना यह एक बार और भाग देना है यहां दो जीरो लिखेंगे यहां 11 हो जाएगे फिर यह आपका एक अंतिम एक बच्चा उसको यहां लिखेंगे 111 और 111 बड़ाबर है इसमें भाग ठिए एक बार जीरो जीरो ची चाहिए आंविंच आंसर खर्ड़ी यह अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं समय चैनल को सब्सक्राइब जरूर ब्रद Oui नीचे comment box दे रखा है उसमें comment करके बदाए कि क्या ठीक लगा आपको क्या समझ में नहीं है ताकि मुझे भी मालम चले कि आपको क्या बताना है क्या ठीक से समझाना है फिर मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय बारत